नमस्कार, साथियों मैं गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान तीन परकार की सक्तियां हमारे आसपास रहती हैं एक तो वह सक्तियां जिनका संबंद हमारे साथ किसी पूर्वजनम से है पूरु जनम में किसी देवता की आराधना की साधना की मंतर जाप किया तो समय आने पर वह शक्ति आपके जीवन में आपकी साहिता करने के लिए पुराना संसकार परकट हो जाता है दूसरी जिस देवता की आप वर्तमान समय में साधना उपासना भोग बली मंतर जापादी करते हैं वह देवता की शक्ति भी आपका सहयोग करने के लिए आपके आसपास रहती है तीसरा यदि कोई बड़ा साधक आपके बिरुद्ध हो जाए या कोई गंदी नियत से आपके खिलाब तंतर मंतर आदी की क्रिया करा दे काला जादू वगेरा वगेरा तो वह सक्तियां भी आपको नकारातमक रूप से परेशान कर सकती है साधियों हमारे आसपास इस समय किस देवता की शक्ति एक्टिव है उसके क्या लक्सन है किस परकार से आप व्यवारी के दरश्टी कौन से पैचान सकते है सकारातमक है तो और जादा बढ़िया कैसे करें नकारातमक है नुकसान दायक है तो उससे छुटकारा कैसे पाएं इस विसे पर आज विस्तार पूर्वक चर्चा होगी लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता दूँ यदि आप जोतिस के दुआरा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं का समधान चाहते हैं या आप अच्छी स्रेणी के राशी रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपरक कर सकते हैं मेरा फोन नंबर मेरा वोट्स अप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं चलिए साथियों विस्तार में आगे बढ़ते हैं किसी जनम में आपने कोई साधना तपश्चा जरूर की है आपका संबंद उस स्थान से रहा है तो जब भी वह चीज सामने पढ़ती है वह मंदर सामने पढ़ता है वह देवता का चित्र आपके सामने पढ़ता है तो पुराने वाले भावनाएं कहीं नगई जाग उठती है तो यदि किसी को देख करके, किसी शक्ती को देख करके आपके हिर्दे में आकरशन उत्पन होता है तो यह पूरू का संसकार होता है वर्तमान में परिस्तिति के अनुसार, जानकारी के इसाब से या किसी गुरू के द्वारा आपको यदि किसी मंत्र में या किसी साधना में परवर्त कराया गया है आप साधना कर रहे हैं तो यदि बहुत कुछ आपके जीवन में पोजेटिव है बहुत कुछ आपके जीवन में शांदार तरीके से आगे बढ़ रहा है 90% तक तो वहत अत्काल जो आप साधना कर रहे हैं उसका प्रभाव होता है साथियों सब कुछ ठीक ठाक चलते चलते बिना किसी कारण के अपने लोग पराय हो जाएं जिन लोगों से आप इसने रखते हैं वही लोग आपको टेंसन देना प्रारंब कर दें जो लोगों की आप पालन पोसन करते हैं वही आपके खिराफ कड़े हो जाएं अचानक से काम बिगडने प्रारंब हो जाएं चोटे चोटे गलत संकेत मिलने प्रारंब हो जाएं इस तरह की परिस्थिति में समझ लेना चाहिए कोई न कोई काला जादू या कोई तांत्रिक प्रक्रिया या किसी खराब गरह स्थिति के कारण कोई नकारातमक शक्ति निश्चित रूप से आपके जीवन को गलत तरीके से प्रभावित कर रही है अब ऐसे में सवाल उठता है हमें करना क्या चाहिए तीनों में से कोई भी परिस्थिति है अगर नकारातमक परिस्थिति है जो मैंने तीन नंबर अभी अभी बताई तो आपको योग्या आचारिया या गुरु के संद्रक्षन में साधना करके उस सक्ति से छुटकारा पाने के सारे उपाई सोचने चाहिए पूरुकृत किसी देवता से आपका प्रेम है संबंद है संसकार है कोई और आपका हिर्दे में भावनाय भर जाती है किसी वंदिर पर जाकर किसी देविस्थान पर जाकर कैसा होता है आम तोर पर आपको ज़्यादा प्रियास करना चाहिए कि इस जनम में भी उसी देवता क साधना को प्रारंब कर दें या अपने गुरू के संद्रक्षन में जो वरतमान साधना आपकी चल रही है उसको मजबूति के साथ आगे बढ़ाएं साध को मित्रो आपको मैं एक सुत्र बता देना चाहता हूं जिस बस्तू से है ब्यक्ति से हमें एक बार लाब आजाए चाहिए ब्यक्ति है या बस्तू है उसको भूलखर भी छोड़ना नहीं चाहिए चोंकि कुद्रत परकर्ती आपको केवल संकेत देती है इशारा करती है रमण्ज की समझ होती है भया जो कुद्रत के सारे को पकड़ गया जो रह गया तो उसकी ट्रेन शूट जाती है शांदार तरीके से साधना करें शांदार तरीके से जैसे दूसरे कामों को आप टाइम देते हैं अपनी साधना को भी ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें तो इश्वर आपके आपका कल्यान करें इसी मनो कामना के साथ आज की वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ नमस्कार